Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं आपकी फ्रेंड वर्षा। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे B.Ed Entrance Exam के हिंदी की Practice Set की। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, अब यहाँ पे हमें शब्द दिए हुए हैं, सही अर्थ पे हमें चिन्ह करना है। कटक का क्या अर्थ होता है? कटक का अर्थ होता है सेना से, तो ऑप्शन सी राइट आंसर है। नेक्स्ट है खग्रास। खग्रास का राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी, जो कि है संपूर्ण सूर्य या फिर चंद्र ग्रहण। नेक्स्ट है थुक्का फजीहत, इसका राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन सी धिक्कार। नेक्स्ट है जिस छंद के पहले और तीसरे चरण में तेरह तेरह और दूसरे तथा चौथे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्रा होती हैं वह छंद क्या होता है? तो उसे बोलते हैं दोहा। ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट है लज्जा पुस्तक का लेखक या लेखिका कौन है? तो इसका राइट आंसर है बी, जो कि है तस्लीमा नसरीन। नेक्स्ट है कपटी का विपरीतार्थक शब्द क्या होता है? तो वो होता है निष्कपट। ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है पीताम्बर में कौन सा समास है? तो इसका राइट आंसर है सी बहुव्रीहि समास। नेक्स्ट क्वेश्चन है राम घर गया उसने माँ को देखा, इसमें संयुक्त वाक्य इसका क्या बनेगा? तो हम इसके संयुक्त वाक्य की बात करें तो वो बनेगा राम घर गया और उसने माँ को देखा। ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट है जयशंकर प्रसाद का संबंध किस काव्य प्रवृत्ति से है? तो इसका राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए, जो कि है छायावादी। नेक्स्ट है धर्माधर्म में समास बताइए, द्वंद्व, द्विगु, तत्पुरुष या फिर कर्मधारय। तो राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन ए द्वंद्व समास। नेक्स्ट क्वेश्चन है अनन्य में कौन सा उपसर्ग है? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर है ए अन्न। नेक्स्ट है घुटने टेक देने का क्या अर्थ होता है? तो यहाँ पे राइट आंसर है बी, जो कि है पराजय स्वीकार कर लेना। नेक्स्ट आते हैं गायक का सही संधि विच्छेद क्या होता है? तो गायक का सही संधि विच्छेद होता है गई प्लस कहा। ऑप्शन ए राइट है। नेक्स्ट है मुंहतोड़ शब्द में कौन सा समास है? तो इसका राइट आंसर है ए, इसमें तत्पुरुष समास है। नेक्स्ट है लेखक में प्रत्यय बताइए। अब लेखक में प्रत्यय की बात करें तो यहाँ पे ऑप्शन सी जो है वो राइट आंसर होगा, अक यहाँ पे राइट है। नेक्स्ट है अब यहाँ पे हमें आरोह का विपरीतार्थक शब्द बताना है। तो आरोह के विपरीतार्थक शब्द की बात करें तो यहाँ पे आरोह का होगा अवरोह। ऑप्शन ए राइट है। नेक्स्ट है चरर मरर खुल गए अरर स्वफटू में कौन सा अलंकार है?
तो यहाँ पर राइट आंसर है ए, अनुप्रास अलंकार। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा शब्द अनिश्चित संख्या का विशेषण नहीं है? दस, कुछ, कई या फिर सब कुछ। तो अनिश्चित की बात करें तो ए राइट आंसर होगा, क्योंकि यहाँ पे एग्जैक्ट जो नंबर है वो बताए गए हैं दस, जबकि सब में हमें नहीं पता कि कितने नंबर्स हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन ए राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब यहाँ पे हमें सही वर्तनी बतानी है। संन्यास, श्रीमती, हितैषी और हिंदू में से सही वर्तनी बतानी है। तो ऑप्शन यहाँ पे सी हमारा राइट आंसर होगा, हितैषी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, नौ दिन चले अढ़ाई कोस का अर्थ क्या है? तो यहाँ पे राइट आंसर है ए, बहुत धीमी गति से काम करना। नेक्स्ट है, पत्थर की लकीर होने का क्या अर्थ होता है? तो राइट आंसर है सी, अमिट होना। नेक्स्ट है, जूही की कली किस कवि की प्रथम रचना है? तो राइट आंसर है ए, निराला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से हर्ष का विलोम क्या होगा? तो हर्ष का विलोम यहाँ पर होगा ऑप्शन ए, विषाद। नेक्स्ट है, वह वस्तु जिसके आर पार ना देखा जा सके उसे क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है अपारदर्शी। ए राइट आंसर है। नेक्स्ट, अब यहाँ पे मुहावरे लोकोक्ति अध्ययन का अर्थ बताना है। कागजी घोड़े दोहराने का क्या मतलब होता है? तो इसका मतलब होता है लंबी लिखा पढ़ी करना। नेक्स्ट आते हैं, आग लगे पर पानी कहाँ? इसका मतलब होगा वक्त पर अभिष्ट वस्तु नहीं मिलती। तो ऑप्शन सी राइट है। नेक्स्ट है हाथ का मैल। हाथ का मैल का मतलब यहाँ पर होता है अत्यंत तुच्छ वस्तु से। तो ऑप्शन ए राइट आंसर है। नेक्स्ट है आसमान सिर पर उठाना। इसका मतलब होता है शोरगुल करना। ऑप्शन ए राइट है। नेक्स्ट है चिराग तले अंधेरा कहावत का सही अर्थ क्या होगा? तो इसका सही अर्थ है अपनी बुराई नहीं देखना। ए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट आते हैं, नहीं पराग नहीं मधुर मधु नहीं विकास इही काल, अली कली ही सौ बिंध्यो आगे कौन हवाल। प्रस्तुत पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? तो इसमें अन्योक्ति अलंकार है। तो ऑप्शन सी राइट है। अब यहाँ पे हमें शुद्ध वाक्य देखना है। क्या तुम दिल्ली जा रहे हो? क्या तुम दिल्ली जा रहे हो? क्या तुम दिल्ली जा रहे हो? क्या तुम दिल्ली जा रहे थे? तो इसमें हमें बताना है शुद्ध वाक्य कौन सा है। तो यहाँ पे बी राइट आंसर होगा, क्या तुम दिल्ली जा रहे हो। देखिए लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पे देखें तो क्योंकि देखिए यहाँ पे प्रश्नवाचक है, इसलिए यहाँ पे प्रश्नवाचक चिन्ह लास्ट में लगा होना चाहिए। तो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट है।
नेक्स्ट है, यशोदा हरि पालने झुलावे, हर लावे दुर्लावे, महलावे जोई सोई कछु गावे। इस पंक्ति में कौन सा रस है? तो इसमें वात्सल्य रस है। अब हमें बताना है प्रिय प्रवास किसकी रचना है? तो इसका राइट आंसर है ए, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसको पुकारे यहाँ रो कर अरण्य बिये, चाहे जो करो शरण्य शरण तिहारी है। प्रस्तुत पंक्तियों में कौन सा छंद है? तो यहाँ पे छंद प्रयुक्त हुआ है घनाक्षरी, ऑप्शन डी राइट है। नेक्स्ट है, मृगनयनी में कौन सा समास प्रयुक्त हुआ है? तो यहाँ पे राइट आंसर है सी, कर्मधारय समास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुंदेलो हर बोलो में के मुंह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। इस पंक्तियों के रचयिता कौन है? उसका राइट आंसर है C, Subhadra Kumari Chauhan. Next question है, अब हमें बताना है यम का पर्यायवाची क्या होता है? तो इसका राइट आंसर है डी, ये सभी, सूर्यपुत्र, धर्मराज, किनाश यम के पर्यायवाची हैं। नेक्स्ट है, कादम्बरी के लेखक कौन है? तो कादम्बरी के लेखक हैं Banabhatta, option B right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, सूर्योदय किस संधि का उदाहरण है? तो यहाँ पे बी राइट आंसर है, ये गुण संधि का उदाहरण है। नेक्स्ट है, टू डाल डाल में पात पात का क्या अर्थ है? तो इसका मतलब होता है चालाकी का उत्तर चालाकी से देना, तो ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्कंठा का पर्यायवाची क्या होगा? लालसा, उत्पन्न, उपेक्षा या फिर दिशा। तो इसका राइट आंसर है ए, लालसा। नेक्स्ट है, उहापोह का पर्यायवाची क्या है? तो इसका राइट आंसर है बी, असमंजस। नेक्स्ट है, निर्देश पढ़ लेते हैं। अब यहाँ पे संधि, हमें सही संधि का चयन करना है। षडानन का क्या, किसमें है ये? तो यहाँ पर राइट आंसर है व्यंजन संधि का उदाहरण है। धर्मात्मा ये उदाहरण है स्वर संधि का, तो ऑप्शन ए राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है रेखांकित। रेखांकित की बात करें तो इसके अंदर दीर्घ संधि प्रयोग हुई है। पंचवटी किस समास का उदाहरण है? तो राइट आंसर है डी, जो कि है द्विगु समास का। नेक्स्ट है, जिस पर विश्वास किया गया हो उसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो उसका राइट आंसर है बी। नेक्स्ट है, निर्भय का संधि विच्छेद क्या होगा? तो इसका राइट आंसर है ए, निह धन भय। नेक्स्ट है, कनक कनकते सौगनी मादकता अधिकाय बखाए बोराय नर या पाए बोराय। तो फ्रेंड्स कुछ फेमस बोल सकते हैं या प्रसिद्ध पंक्तियां हैं वो आप जरूर रिवीजन कर लीजिएगा, क्योंकि पंक्तियां देकर भी पूछ सकते हैं आपसे रस कौन सा है इसके अंदर, अलंकार कौन सा है, तो आपको ये पता होना चाहिए। तो इस तरह की चीजें भी आपको करनी है। आपने देखा इस प्रैक्टिस सेट में ही बहुत सारे हमने क्वेश्चंस कर लिए जो कि पंक्तियां दी हुई थी, हमें पहचानना था किसकी लिखी हुई है, क्या छंद है, अलंकार कौन सा है या संधि कौन सी है। तो इस तरह से आपको पता होना चाहिए। तो इसमें अलंकार की बात करें तो राइट आंसर होगा बी, इसके अंदर यमक अलंकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं जो कि हमारे वीडियो का आखिरी क्वेश्चन है। रक्त है या है नसों में क्षुद्र पानी, जांच कर तू शीस दे देकर जवानी, इन इसके रचयिता कौन है? तो ये लिखा है माखनलाल चतुर्वेदी ने। तो इसका राइट आंसर है ए।
चुनाव के दौरान सभी प्रकार के प्रचार रोक दिए जाते हैं कितने घंटे पहले या, या क्या टाइम पीरियड होता है? तो वो है वास्तविक मतदान के 48 घंटे पहले। नेक्स्ट है, विधान परिषद के सदस्य कितने वर्षों के लिए निर्वाचित होते हैं? तो ये निर्वाचित किए जाते हैं छह वर्षों के लिए। तो ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी जी की अनुपस्थिति में भारत छोड़ो आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो ये किया था अरुण आसफ अली ने। तो ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट है, सोलर कुकर में किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है? तो सोलर कुकर के अंदर जो दर्पण प्रयुक्त होता है वो होता है अवतल दर्पण। तो ऑप्शन ए राइट आंसर है। नेक्स्ट है, स्वामी विवेकानंद का मूल नाम क्या है? तो इनका मूल नाम था Narendra Nath Dutt. Option A right है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, भारत में ऐच्छिक चकबंदी की व्यवस्था सर्वप्रथम किस राज्य में लागू की गई? तो ये लागू की गई थी पंजाब में। ऑप्शन ए राइट है। नेक्स्ट है, 1818 ईस्वी में निम्नलिखित में से किसने कलकत्ता में आत्मीय सभा का स्थापना की? तो इस सभा की स्थापना की राम मोहन राय ने। तो ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, भारतीय संविधान द्वारा अवशिष्ट अधिकार किसे प्रदान किए गए हैं? तो ये अधिकार दिए गए हैं संघ को। तो ऑप्शन ए राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, बक्सर युद्ध के बाद बंगाल और बिहार में द्वैत शासन कब लागू किया गया था? तो लागू किया गया था 1765 ईस्वी में। नेक्स्ट है, भारत में हाईटेक सिटी की स्थापना किस शहर में की गई? तो ये की गई थी हैदराबाद में। तो ऑप्शन डी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वास्को डी गामा का स्वागत करने वाले भारतीय शासक कौन था? तो वो थे जमोरिन। ऑप्शन डी राइट है। नेक्स्ट है, विक्रमशिला गैंगेटिक डॉल्फिन आश्रयणी बिहार के किस जिले में स्थित है? तो ये स्थित है भागलपुर में। ऑप्शन बी राइट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, 8 मार्च को किस रूप में मनाया जाता है? तो 8 मार्च मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में। ऑप्शन सी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, वृद्ध गंगा के नाम से कौन सी नदी प्रसिद्ध है? तो ये है गोदावरी। ऑप्शन डी राइट है। नेक्स्ट है, चाय के उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो भारत का विश्व में प्रथम स्थान है। तो ऑप्शन ए राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1927 ईस्वी के साइमन कमीशन का कांग्रेस ने बहिष्कार किया था क्योंकि, अब कांग्रेस थी उन्होंने इसका बहिष्कार किया था क्योंकि अगर हम बात करें तो वो था कि इसमें कोई भी भारतीय सदस्य नहीं था, इसलिए इसका बहिष्कार किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब यहाँ पे बताना है एड्स का पूर्ण नाम क्या है? तो एड्स का पूर्ण नाम है एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशिएंसी सिंड्रोम, यानी कि ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, स्वांगलार कहाँ की जनजाति है? तो ये है पंजाब की। ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बांग्लादेश की मुद्रा क्या है? तो इसकी मुद्रा है टका। नेक्स्ट है, विक्रेता बाजार ऐसी स्थिति बताता है जहां पर मांग पूर्ति अधिक से होती है। तो ऑप्शन बी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनेस्को ने 21 फरवरी को किसके संघर्ष एवं बलिदान के सम्मान में अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस घोषित किया है? तो ये किया है बांग्लादेशियों के संघर्ष और बलिदान के सम्मान में। तो ऑप्शन ए राइट आंसर है। नेक्स्ट है, किसके शासनकाल में राजकीय धर्म इस्लाम समाप्त किया गया था? तो ये समाप्त किया गया था अकबर के द्वारा। तो ऑप्शन सी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के किस राज्य की जनसंख्या सबसे कम है? तो इसका राइट आंसर है डी सिक्किम। फ्रेंड्स 2011 की जो गणना जनगणना है वो आप पूरी तरह से पढ़ लीजिए। ट्वेंटी डे सीरीज आप देखेंगे तो ट्वेंटी डे सीरीज में वहां पर आपको जनगणना से रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिल जाएंगे। जनगणना से रिलेटेड एक या दो क्वेश्चन जरूर आते हैं। आपने कल की वीडियो देखी होगी तो आपने देखा होगा उसमें भी 2 से 3 क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो आपको जनगणना हमेशा याद रखनी है। ये 10 साल बाद होती है, तो अभी जो लास्ट की है 2011 की, इससे क्वेश्चंस बहुत बनेंगे, तो आपको इसको पढ़ना है। नेक्स्ट है, श्रृंगेरी, बद्रीनाथ, द्वारका और पुरी में 4 मठ स्थापित किए गए थे इनके द्वारा। तो इसका राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी, आदि शंकराचार्य के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रेटर किसे कहते हैं? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, ज्वालामुखी शीर्ष पर स्थित कीप आकार के गर्त को क्रेटर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अ पैसेज टू इंडिया नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो ये पुस्तक लिखी है ई एम फोस्टर ने। तो ऑप्शन सी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैग मैग्नेनियम एक मिश्र धातु है। ये मैग्नीशियम और टिन की मिश्र धातु होती है, तो ऑप्शन बी राइट है। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश में जैन एवं बौद्ध दोनों धर्मों का एक प्रसिद्ध तीर्थ स्थल है। राइट आंसर है सी कौशाम्बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कर्नाटक का युद्ध किन पक्षों के बीच हुआ था? तो ये हुआ था अंग्रेजी और फ्रांसीसी के बीच। नेक्स्ट है, देवदास उपन्यास के रचनाकार कौन है? तो इसके रचनाकार हैं शरद चंद्र चट्टोपाध्याय, तो ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो ये उत्तराखंड में स्थित है। नेक्स्ट है, जनवरी को जन्म दिवस मनाया जाता है किसका? तो जनवरी में मनाया जाता है गुरु गोविंद सिंह का जन्मदिन। नेक्स्ट है, राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन कितनी अवधि के लिए होता है? तो ये किया जाता है छह वर्ष के लिए, ऑप्शन डी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व प्रसिद्ध दांत का मंदिर कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है कैंडी में, तो ऑप्शन सी राइट है। नेक्स्ट है, मेहरौली लौ स्तंभ कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है नई दिल्ली में, ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट है, संविधान के अंतर्गत निम्न में से कौन सा एक मौलिक अधिकार है? तो इसका राइट आंसर है ए, शिक्षा का अधिकार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाल वंश का संस्थापक कौन था? तो इसके संस्थापक थे गोपाल, ऑप्शन ए राइट है। नेक्स्ट है, हमारे शरीर में कुल कितनी मांसपेशियां होती हैं? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है फ्रेंड्स, एक मांसपेशियों का बहुत पूछा जाता है हमारे शरीर में और एक हड्डियों का बहुत पूछा जाता है क्वेश्चन। मांसपेशियां हैं छह सौ छप्पन, तो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश अपना त्यागपत्र किसको देता है? तो वो देता है राष्ट्रपति को, तो ए यहाँ पे राइट आंसर है। भारत की जनसंख्या वृद्धि में योगदान देने वाला प्रमुख कारक कौन सा था? तो वो थे निम्न मृत्यु दर, ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट है, किस संविधान संशोधन ने मूल अधिकारों के ऊपर नीति निर्देशक सिद्धांत का आधिपत्य दिया? तो वो दिया था बाईसवां संशोधन, बयालीसवां संशोधन में, तो यहाँ पे ऑप्शन ए राइट आंसर है। इसको मिनी कॉन्स्टिट्यूशन के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है, एलोरा स्थित गुफाएं एवं शैलकृत मंदिर किससे संबंधित हैं? तो ये इनमें से किसी से भी संबंधित नहीं है। ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा वन आधारित उद्योग नहीं है? तो राइट आंसर है ए, सीमेंट उद्योग। नेक्स्ट है, कोंकण रेल मार्ग की कुल दूरी कितनी है? तो राइट आंसर है बी, सात सौ साठ किलोमीटर। नेक्स्ट है, हेलीकॉप्टर का आविष्कार किसने किया था? फ्रेंड्स, आविष्कार से भी बहुत क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट आविष्कार से हैं वो जरूर पढ़ने हैं। तो इसको किया था कॉकरेल ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, पानीपत की तीसरी लड़ाई किस वर्ष हुई थी? तो ये हुई थी 1761 ईस्वी में। तो ऑप्शन सी राइट आंसर है। नेक्स्ट है, धरातल के सर्वाधिक भाग पर निम्नलिखित में से किस चट्टान का विस्तार पाया जाता है? तो ऑप्शन बी राइट आंसर है, अवसादी चट्टान का। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अब यहाँ पर हमें दे रखा है पंचायती राज विषय है। पंचायती राज जो है वो किसका विषय है? समवर्ती सूची, केंद्र की सूची, राज्य की सूची या फिर विशेषाधिकार? तो इसका राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी, राज्य की सूची में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, भोपाल त्रासदी के दौरान कौन सी गैस निकली थी? तो ये राइट आंसर है इसका ऑप्शन डी, मिथाइल आइसोथायोसाइनेट। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है, भोपाल त्रासदी में कौन सी गैस निकली थी। नेक्स्ट है, सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन किस शासक के ने प्रारंभ किया था? तो इसका राइट आंसर है डी, मोहम्मद बिन तुगलक ने। तो ये थे हमारे आज के क्वेश्चंस। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। किसी भी तरह की कोई भी क्वेरी हो तो जरूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलते हैं आपसे और भी वीडियोस के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।